असलाम अरखम, तोड़े I will discuss tax avoidance. Tax को avoid करना, बट कैसे? Method to reduce tax सबसे पहली बात यह है कि एक तरीके का method है जिस तरीके से आप tax को कम करते हैं सबसे पहले तरीके जो लिखा जाता है tax कम करने का यह legal तो है, but uneethical है यह क्यों आनी थी कल है यह हम बाद में डिसकस करेंगे आगे पड़ते हैं इसका जो दूसरा नाम है वो है लूप होल टेक्स प्लैनिंग इसके दूसरे नाम से ही इसका मिनिंग कम्प्लीटली क्लियर हो जाता है देखिए आप अपने टेक्स को प्लान कर रहे हैं बट किस तरी से हम लूप होल इतज आप बोज्ञ लोजिंग टेक्स अथर्टी जाषावर समटक देंगे इसके और आपमाली को ब्रेक नहीं कर रहे हैं बत जो टेक्स अथ़र्टी जाता खिम यह कर चाहिछ प्लीटलीटलीं इनकर ऑशली है इंकर कम दे रहे हैं जितना बंता ता इतना स है कोई ना कोई कम्यों का फाइदा उठा रहे हैं टेक्स का मैथेड कितना कंप्लेक्स है जो टेक्स एक्सपर्ट है वो कोई ना कोई त्रीका डूंड निकालते हैं जिससे टेक्स कम किया जासके कोई लाब ब्रेक किये बगार टेक्स अवाइडेंच का मिनेंग हुआ के जो ग रूल एंड रेगुलेशन बनाई हैं इसमें आप कमी ढूंडते हैं फिर इनकम्यों का फाइदा उठाकर आप टैक्स को बचाते हैं सो यह मीनिंग हुआ टैक्स अवाइडेंस का अब हम एक्जेम्पल देखते हैं जिससे इसका मीनिंग कम्प्लीट हो जाएगा एक परसन है जिसकी बिजनिस इंकम है 2 greater ऐस प्रोपर्टी इंकम है 1,400,000 टोटल इंकम इसकी हो गई 3,500,000 अब गौर्मेंट ने जो टैक्स लगाया है इंकम पे वो है 2,500,000 के उपर जिसकी इंकम होगी उसको टैक्स देना पड़ेगा अब जो इस हस्पेन एक परसन है उसकी इंकम 3,50,000 है उसको टेक्स देना पड़ता है और जो उसकी वाइफ है बीवी उसकी इंकम है 1,00,000 है अब वो देखता है मुझे टेक्स देना पड़ता है मेरी बीवी को टेक्स नहीं देना पड़ता है इससे बचने के लिए वो अपनी होस प्रोपर्टी इंकम है एक लाग पचास थार वो बीवी के नाम फिर शो करवा देता है यह मेरी नहीं मेरी बीवी की इंकम है अब बीवी की इंकम हो गई दो लाग पचास थार अब बीवी को भी टेक्स नहीं देना पड़ेगा क्योंकि अधाई लाग है अधाई लाग के ऊपर टेक्स है लगना है और जो हस्पेंड है उसको भी टेक्स नहीं देना पड़ेगा उसका पज़साड़े तीन लाग था अब देड़ लाग उसने होस प्रोपर्टी का बीवी के नाम से शोकर वा दिया है। दो लाग बाकी मज़ा तो उस पे टेक्स नहीं लगेगा। तो उन्हों ने रूल को तोड़े बगार इसका फाइदा उठाया। जिससे इस पर टेक्स जो लगा था वो तक्सीम हो गया बट गया। अब वो नहीं बढ़ना पड़ेगा। उन्हों ने गॉर्मेंट की रूल की कमियों का फाइदा उठाया कि इस तरीके से टेक्स लागू होगा मेंशन नहीं किया। अब जब गॉर्मेंट को पता चलता है ये काम सब लोग कर रहे हैं। गॉर्मेंट रूल निकाल देती हैं जिससे बहुत सारे परसर ये काम करने लगे थे। गॉर्मेंट ने रूल में चेंज किया। अब गोप्रवमेंट ने रूल बनाया है कि प्रोपर्टी को ट्रांसवर किये बगार इसकी इनकम ट्रांसवर नहीं कर सकते हैं lux mayo एक प्रोपर्टी आप ट्रांसवर कर रहे हैं यो husband आपने बिवी के नाम से अपनी इनकम शुक्रवा रहा है वो अपनी income transfer कर रहा है पहले property बीवी के नाम पर ही होनी चाहिए आप income को तब ही transfer कर सकते हैं जब इसका title transfer करेंगे